Hello friends, welcome to SH fashion world. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कि हम जो जेंट्स हाफ sweater बनता है या आप लेडीज़ जो हाफ cardigan बनाते हैं या बच्चों का अगर आप हाफ jacket बनाते हो, अपने लिए हाफ jacket बनाते हो, तो उसमें जो आर्म होल बनता है उसे हम से border के साथ किस तरह से बना सकते हैं वो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। देखते हैं देखते हैं हम ये border किस तरह से बनाते हैं। साइड में आपको अलग से जो आर्म होल का border बनता है वो आपको बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैं इसको बना रही हूँ, ये बेबी sweater मैं बना रही हूँ, उसके ऊपर मैं इसको बनाने वाली हूँ। तो देखिए किस तरह से बनता है। सबसे पहले देखिए ये मेरी राइट साइड पर मैं हूँ, तो राइट साइड पर हमने क्या करना है, देखिए यहाँ पर मैं हूँ, पीछे वाला बैक पार्ट है मेरा ये, तो किस तरह से हम बनाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम border के लिए फंदे डालेंगे, इसी ऊन से डालेंगे border के लिए फंदे। और border के लिए आप जितने भी फंदे डालना चाहते हो उतने डाल सकते हो। मैं यहाँ पर नाइन फंदों का border रखूंगी, तो नौ फंदे मुझे यहाँ पर बनाने हैं। अब फंदे किस तरह से आप डाल सकते हो, फंदे आप इस तरह से भी डाल सकते हो, देखिए इस तरह से डाल सकते हो। और एक तरीका मैं आपको और बताऊंगी क्या करना है हमने। देखिए इस फंदे को बनाएंगे, सीधा बनाएंगे, राइट साइड पर हूं, ध्यान रखिए पहले हम राइट साइड का बनाएंगे, फिर उसके बाद मैं आपको दूसरा लेफ्ट साइड का बताऊंगी। पहला फंदा बनाया और इसको इस तरह से सिलाई पर वापस से डाल दिया। अब देखिए ये जो दोनों फंदे हैं, एक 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 फंदा हमने यहाँ पर बना लिया, इनके बीच में हमने सिलाई को डालना है, कोई भी फंदा नहीं पकड़ना है, बीच में सिलाई को डालेंगे और यहाँ से हम एक लूप बनाएंगे और इसको वापस से इस सिलाई पर डाल देंगे। ये दो फंदे हमने बना लिए। फिर से वैसा ही करेंगे, दो फंदों के बीच में सिलाई को डालते जाएंगे और यहाँ से हम इस तरह से फंदे बनाते जाएंगे। तीन फंदे हमने बना लिए। अब देखिए यहाँ पर फिर से बनाएंगे, दो फंदों के बीच में चार हमने बना लिए और फिर से दो फंदों के बीच में डाला, देखिए सिलाई को इस तरह से, और फिर से यहाँ पर फंदा बनाए, ये बनाएंगे, ये देखिए इस तरह से बना लिया। फिर फिर से डालेंगे इस तरह से। इसी तरह से करते हुए हमने यहाँ पर नाइन फंदे बनाने हैं, ठीक है, नाइन फंदे हमने यहाँ पर बनाने हैं। अगर आपको border ज्यादा चाहिए आप ग्यारह भी बना सकते हो, अपने हिसाब से आप जितना भी चौड़ा border यहाँ पर रखना चाहते हो। क्योंकि मैं बच्चे का बना रही हूँ तो इसलिए मैं यहाँ पर नाइन फंदे रख रही हूँ। अब देखती हूँ कितने फंदे मैंने बना लिए। एक ये वो वो वाला फंदा है जो हमने पहले जिसे बनाया, इसके बाद हमने फंदे कितने बनाए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक फंदा मुझे और बनाना है।
तो इस फंदे को थोड़ा सा हमने लूज रखना है। ये देखिए इस तरह से लूज रखेंगे, फिर देखिए इस तरह से सिलाई को घुसाएंगे बीच में और फिर एक फंदा और बना लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर नाइन फंदे बना लिए हैं, नाइन फंदे मैंने यहाँ पर कास्ट ऑन कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर border बनाएंगे। तो सबसे पहले border में मैं बता दूं आपको, दो फंदों की मैं यहाँ पर आई कॉर्ड रखने वाली हूँ। अब आई कॉर्ड क्या होता है कुछ को पता नहीं होगा, उनको बता देती हूँ। चेन वाला साइड में border आता है जो देखने में बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। और उसके बाद हमने border वही बनाना है, यहाँ पर हम वही border बनाएंगे जो हमने नीचे border बनाया हुआ है आपने पल्ले के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए दो फंदे हम रख रहे हैं आई कॉर्ड पे, तो दो जो फंदे हैं सीधी तरफ से देखिए, ये पहला फंदा मैंने उतार लिया, दूसरे को मैं यहाँ पर बनाऊंगी, सीधा बनाऊंगी, उसकी अगली रो में मैं आपको आई कॉर्ड बनाना बताऊंगी, ठीक है। ये दो फंदे आई कॉर्ड रखे के लिए रखे हैं, तो ये हमने एक उतारा और दूसरा सीधा बना लिया। उसके बाद हम एक फंदा उल्टा एक सीधा इस तरह से border डालेंगे। ये देखिए आई कॉर्ड के साथ एक फंदा आपका उल्टा आना चाहिए। जैसे दो फंदों की आई कॉर्ड रखी है तो उसके बाद एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा आगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। जो नौ फंदे हमने देखिए border के लिए बनाए थे वो हमने एक फंद, दो फंदे हमने तो ये आई कॉर्ड के उतारे और उसके बाद एक फंदा उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, इस तरह से हमने बना लिए। इस तरह से हमारा यहाँ पर एक फंदा उल्टा आया। फिर अब ये जो दसवां फंदा है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो दसवां फंदा है इसको हमने सीधा करना है, इस तरह से सीधा करेंगे और इसके साथ आगे वाले फंदे को पीछे की तरफ से दो का एक कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम दो का एक कर लेंगे और यहीं से ही हमने टर्न हो जाना है दूसरी तरफ को, बैक साइड को हम टर्न हो जाएंगे क्योंकि हम सबसे पहले इस border को यहाँ पर बनाएंगे। अब देखिए पहले फंदे को उतारेंगे उल्टा, ठीक है, जो हमने दो का एक किया था उसको हम उतारेंगे। उसके बाद border वैसे ही बनेगा, एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे और लास्ट के दो फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं क्योंकि यहाँ पर आई कॉर्ड आएगी। अब यहाँ पर देखिए आ जाइए थर्ड रो पे।
ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। अब इसमें पहला फंदा उतारेंगे और क्योंकि ये दो फंदे में आई कॉर्ड बना रहे हैं तो दूसरे फंदे को भी हम यहाँ पर उतार लेंगे। दो फंदे आई कॉर्ड के हैं, इन दोनों को हमने हर राइट साइड की रो में उतार लेना है, दोनों को नहीं बनाना है। धागा आगे लाएंगे, अपनी तरफ लाएंगे। अब एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा एक उल्टा एक सीधा, इस तरह से हम border बनाएंगे। ठीक है, इस तरह से देखिए ये राइट साइड की रो में हमने इसी तरह से बनाना है जहां तक कि हमने दो का एक नहीं किया है। ये यहाँ पर हर बार आपका उल्टा फंदा आएगा। अगर आपने इस तरह से डाली हैं नौ ग्यारह और नंबर में डाली हैं तो यहाँ पर आपका उल्टा फंदा आएगा। उसके बाद देखिए ये हमने दो का एक किया था यहाँ पर। अब इस फंदे को फिर से हमने सीधा करना है इस तरह से, ये सीधा किया और इसके साथ यह आगे वाला फंदा, इन दोनों को हमने दो का एक कर लेना है पीछे की तरफ से। हर राइट साइड, हर राइट साइड की रो में कब तक, अब दो फंदे हमने यहाँ पर कम हो गए हमारे, एक हमने पहली रो में किया, एक ये तीसरी रो में किया, तो दो फंदे हमने यहाँ पर कम कर लिए। अब इसी तरह से हमने नौ फंदे कम करने हैं। हर राइट साइड की रो में हमने इस दो, इस फंदे के साथ ही आगे वाला फंदा दो का एक करते जाना है जब तक कि हमारे, हमारे नौ फंदे कम नहीं हो जाते। तो यहाँ पर हमारे दो फंदे कम हो गए हैं, यहाँ से फिर से हम टर्न होंगे। ठीक है, इस फंदे को जो दो का एक किया है इसको हमने स्लिप करना है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। border हमने सेम वैसे ही बनाना है। देखिए एक सीधा एक उल्टा, जो फंदा जैसे दिख रहा है border का उसको हमने वैसे ही बनाना है। लास्ट के जो दो फंदे हैं वो आई कॉर्ड के हैं, इन दोनों को हमने उल्टा बनाना है। ये देखिए जो रॉन्ग साइड है उसमें हमने जो आई कॉर्ड के फंदे हैं उनको हमने दोनों को उल्टा बनाना है। इस तरह से हम दोनों को इनको उल्टा बनाएंगे। और राइट साइड, राइट साइड में हमने जो आई कॉर्ड के दो फंदे रखे हैं इनको हमने दोनों को स्लिप करना है। इस तरह से देखिए एक स्लिप किया और दूसरे को भी स्लिप कर लेंगे। अब धागा आगे लाएंगे, फिर से मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये सीधा। ये border हमने इसी तरह से डालना है जब तक कि हमारा जो दो का एक वाला फंदा है वो नहीं आ जाता, तब तक हम इसी तरह से बनाएंगे, एक उल्टा एक सीधा, इस तरह से बनाएंगे। और यहाँ पर देखिए ये वो वाला फंदा है जो हमने दो का एक किया था, तो इसको फिर से हमने सीधा करना है। इस तरह से हम इसको सीधा कर लेंगे और फिर इसके साथ आगे वाला फंदा, इन दोनों को पीछे की तरफ से दो का एक कर लेंगे। ये हमारे यहाँ पर तीन फंदे कम हो गए हैं। इसी तरह से करते हुए हमने जाना है जब तक कि हमारे पास नौ फंदे कम नहीं हो जाते। तो इसको हर रॉन्ग साइड की रो में स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा धागा आगे, और यहाँ पर देखिए लास्ट के दो जो आई कॉर्ड के फंदे हैं वो हर बार हमने रॉन्ग साइड में उल्टे बनाने हैं। देखिए इस तरह से हम इनको उल्टे बना लेंगे। अब नेक्स्ट रो पे आ जाइए। तीन फंदे हमारे यहाँ पर कम हो गए हैं और यहाँ पर देखिए आपको चेन सी दिखेगी। अब फिर से राइट साइड में हमने दो फंदे जो आई कॉर्ड के हैं इन दोनों को हमने स्लिप करना है, धागा आगे। अब लास्ट का जो फंदा है जहां पर हमने दो का एक किया था उस तक हमने फिर से इसको एक फंदा सीधा एक उल्टा इस तरह से बनाते जाना है। और अगर आप यहाँ पर कुछ और border डाल रहे हो वो border भी आप डाल सकते हो। अगर आपने नीचे कुछ और border डाला है, ये देखिए यहाँ पर एक फंदा उल्टा है, इसको उल्टा बना लेंगे। इसके बाद देखिए फिर से वही वाला फंदा आ गया है जो हमने दो का किया था, तो इसको हमने इस तरह से सीधा करना है और फिर इसके साथ आगे वाला फंदा को दो का एक कर लेना है। इस तरह से देखिए ये हमने चार फंदे यहाँ पर कम कर लिए। तो अब हम पांच फंदे और इसी तरह से कम करेंगे, पांच फंदे और इस तरह से डिक्रीज करेंगे और फिर हमारे टोटल ये नाइन स्टिचेस हो जाएंगे इस तरह से। और लास्ट के जो दो फंदे हैं वो हर बार हमने रॉन्ग साइड में देखिए इस तरह से उल्टे बनाने हैं दोनों। ये देखिए तो अब क्या होगा, हर राइट साइड में देखिए चार फंदे तो हमने इस तरह से कम कर लिए, इसी तरह से हम पांच फंदे और कम करेंगे। ये जो दो, ये जो हमने जहां पर दो का एक किया है देखिए इसके साथ हमने ये वाला फंदा हर राइट साइड में कम करते जाना है। कितने हमने करने हैं देखिए चार हमारे हो गए। अब ये पांच, छः, सात, आठ और ये नौ, यहाँ तक हमने ये कम करने हैं। तब तक हमने इसी तरह से ये ही bunai करते जाना है, इतना हमारा हो जाएगा। इसी तरह इसी तरह से हमने ये करते जाना है जब तक कि हमारे नाइन फंदे यहाँ तक ये कम नहीं हो जाते। तो इतना आप बना लीजिए, उसके बाद मैं आपको आगे बताती हूँ। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने आठ फंदे यहाँ पर कम कर लिए हैं, इधर से घटाते हुए आठ फंदे मेरे यहाँ पर कम हो गए। आठ फंदों की ये शेप यहाँ पर आ गई है। अभी आपको इतनी क्लियर नहीं दिख रही होगी, जब हम थोड़ा सा इसको बना लेंगे ऊपर तक तब आपको इसकी शेप का पता चल जाएगा। तो अब यहाँ पर एक और फंदा हमने कम करना है, अब वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले तो हम इन दो फंदों में आई कॉर्ड बनाएंगे, तो उसके लिए हम दोनों फंदों को स्लिप करेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे। अब यहाँ पर देखिए जो दो का एक किया था, यहाँ पर फिर से हमने दो का एक करना है। ये देखिए इस तरह से इस फंदे को सीधा किया, फिर इसके साथ आगे वाला फंदा सीधा, दोनों फंदों का दो का एक कर लिया। तो अब हमने यहाँ पर नौ फंदे डिक्रीज कर लिए हैं। एक और तरीका है, जैसे अगर आप भूल जाओ कहीं कि आपने नौ आपके नौ फंदे नहीं हुए हैं तो आप यहाँ से भी चेन काउंट कर सकते हो। देखिए one two three four five six seven eight nine, यहाँ से भी आप चेन काउंट कर सकते हो, या आप चाहे तो पहले ही नाइन फंदे आप गिन लीजिए और उसके साथ आप स्टिच मार्कर भी लगा सकते हो ताकि आपको याद रहे कि आप नाइन फंदे आपको डिक्रीज करने हैं, नाइन फंदे आपको कम करने हैं। अब हमने यहाँ से टर्न नहीं होना है दूसरी तरफ को। अब हमने ये पूरी रो आगे तक बना लेनी है। यहाँ तक हमने अब ये पूरी रो अपनी जो भी आप डिजाइन डाल रहे हो उसके साथ आपने ये कंटिन्यू करनी है। ये वाला डिजाइन मैंने आपको बनाना सिखा दिया है, इससे पहली वीडियो मेरी यही इसी डिजाइन की थी, तो आप प्लीज चेक करिएगा चैनल में जा करके, ठीक है, किस तरह से मैंने ये डिजाइन डाला है। तो इसी डिजाइन के साथ मैं इस रो को पूरा कंप्लीट कर लूंगी। आपने जो भी डिजाइन डाला है उसके साथ आप इस रो को पूरा कंप्लीट कर लीजिए।
तो अब देखिए रो मैंने पूरी बना करके कंप्लीट कर ली है।
लास्ट
यहाँ पर हमें कुछ भी घटाना बढ़ाना नहीं है। अब हम दूसरी तरफ आ जाइए रॉन्ग साइड में। यहाँ पर भी सेम हम जैसे हमने यहाँ पर शेप दी, नौ फंदे हमने यहाँ पर कम किए, वैसे ही हमने यहाँ पर भी नौ फंदे कम करने हैं। यहाँ पर नौ फंदे पहले border के लिए डालेंगे, फिर नौ फंदे हमने यहाँ पर डिक्रीज करने हैं, सेम जैसे हमने इधर किए। तो थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ I cord के साथ हम किस तरह से इस तरफ डिक्रीज करेंगे रॉन्ग साइड में। तो क्या करेंगे देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर नौ फंदे बनाएंगे, ठीक है। नौ फंदे हम किस तरह से बनाएंगे, सेम वैसे ही भी आप बना सकते हो। तो आप इस तरह से भी पीछे की तरफ से सिलाई को डालेंगे और फंदे को इस तरह से डालेंगे सिलाई के ऊपर, एक हो गया। इस तरह से हमने नौ फंदे बनाने हैं। देखिए सिलाई हम इस बार पीछे की तरफ से डालेंगे और इस तरह से देखिए फंदे को सिलाई में डाला, फिर फिर से दो फंदों के बीच में आप किसी तरह से भी यहाँ पर फंदे बना सकते हो। ये जरूरी नहीं है कि जिस तरह से मैं फंदे डाल रही हूँ वैसे ही आप भी फंदे डालोगे। फंदे आप जो भी तरीका डालना चाहते हो, जिस भी तरीके से आप फंदे डालना चाहते हो उस तरह से आप डाल सकते हो। तो मैं इस तरह से यहाँ पर नौ फंदे बना लूंगी। तो अब देखिए मैंने यहाँ पर नौ फंदे बना लिए हैं, नौ फंदे मैंने यहाँ पर कास्ट ऑन कर लिए हैं। अब हम इनकी bunai करेंगे। ये रॉन्ग साइड है और ये राइट साइड वाली
पट्टी थी। तो अब रॉन्ग साइड पे किस तरह से बनाएंगे देखिए, पहले तो हम दो फंदों में आई कॉर्ड डालेंगे। तो आई कॉर्ड डालने के लिए पहले को उतारा और दूसरे फंदे को उल्टा बना लिया, इस तरह से बना लिया। फिर धागा पीछे करेंगे, क्योंकि ये रॉन्ग साइड है तो अब एक फंदा सीधा बनाएंगे। पहले दो फंदे तो ऐसे ही बनाएंगे, सीधे हमारे आएंगे, मतलब रॉन्ग साइड से हमारे दोनों ही उल्टे आएंगे। फिर उसके बाद एक फंदा सीधा, एक उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। ये नौ फंदे हमने इस तरह से बनाने हैं। दो फंदों में देखिए हमारे उल्टे आए, फिर एक सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा। आप धागा आगे लाएंगे, ला ये जो दसवां फंदा है और उसके साथ ही आगे वाला फंदा, इन दोनों का हमने इस तरह से दो का एक करना है। ये इसी तरह से करते हुए देखिए एक फंदा हमारा यहाँ पर कम हो गया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, ये यहाँ तक हमारे फंदे इसी तरह से कम होंगे जैसे हमने दूसरी तरफ कटाए हैं। तो फिर भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी थोड़ा सा। यहाँ से हम टर्न हो जाएंगे राइट साइड की तरफ को। अब राइट साइड की तरफ को क्या करना है, ये जो पहले वाला जो हमने दो का एक किया इसको तो हमने स्लिप करना है, बाकी धागा आगे लाएंगे। अब जो फंदा जैसे दिख रहा है, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक उल्टा। अब धागा पीछे करेंगे। इन दो फंदों में हमारी आई कॉर्ड है, तो जो सेकंड लास्ट स्टिच है, सॉरी यहाँ पे मेरे दोनों फंदे निकल गए, जो सेकंड लास्ट स्टिच है इसको हम स्लिप करेंगे, इस फंदे को हम स्लिप करेंगे। यहाँ पर जो हमारी आई कॉर्ड बनेगी उसके लिए एक फंदा स्लिप करेंगे और आगे वाले लास्ट का जो फंदा है उसको सीधा बना लेंगे। फिर यहाँ से टर्न हो जाएंगे फिर से रॉन्ग साइड की तरफ को। यहाँ पर हमारे फंदे रॉन्ग साइड की तरफ को कम होंगे और इस तरफ हमारे राइट साइड की तरफ को कम होंगे। तो अब देखिए फिर से हमने ये फंदा स्लिप करेंगे, पहले वाला फंदा स्लिप करेंगे और अब आगे वाला फंदा हम बनाएंगे, क्योंकि हमने पीछे वाली रो में इसको स्लिप किया था। ठीक है, ये दो फंदे आई कॉर्ड के हैं। उसके बाद फिर से ये देखिए एक सीधा एक उल्टा, जहां तक हमने लास्ट का जो दो का एक किया था वहां तक हमने इन फंदों को एक सीधा एक उल्टा का border जैसे हम बनाते हैं वैसे ही हम इनको बनाएंगे, जहां तक कि हमने दो का एक नहीं किया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने दो का एक किया था, तो इस फंदे के साथ आगे वाला फंदा हमने दोनों का एक करना है उल्टा।
और यहाँ से फिर से हम टर्न हो जाएंगे। तो बस इसी तरह से हम बनाते जाएंगे जब तक कि हमारे पास ये नौ फंदे कम नहीं हो जाते। दो फंदे हमारे यहाँ पर कम हो गए हैं, सात हमने और कम करने हैं। फंदे हमारे इस तरफ हर बार रॉन्ग साइड पर ही होंगे और राइट साइड पर हमारा हर बार देखिए इस तरह से हम इस फंदे को स्लिप करेंगे और पूरे फंदे हम सेम ऐसे ही बनाएंगे, उल्टा सीधा उल्टा सीधा। और लास्ट के दो फंदों में हमने आई कॉर्ड डालनी है, वो मैंने आपको बता दी आई कॉर्ड किस तरह से हमारी इस साइड की डलेगी। ये देखिए इस तरह से। तो ये आप पूरे फंदे बना लीजिए जब तक आपके नौ फंदे कम नहीं हो जाते। देखिए आई कॉर्ड हमारी इसमें इस तरह से डलेगी, जो सेकंड लास्ट स्टिच है उसको हम स्लिप करेंगे और लास्ट के फंदे को बनाएंगे। तो अब होप आपको समझ में आ गया होगा, जब तक आपके नौ फंदे कम नहीं हो जाते यहाँ पर भी, तब तक आप इसको इसी तरह से कंटिन्यू रखिए नौ फंदे बनाने तक, जब तक कि आपके नौ फंदे कम नहीं हो जाते। देखिए मैंने आठ फंदे कम कर लिए हैं और उसके बाद मैं यहाँ पर रॉन्ग साइड पे हूँ जहां पर मुझे नौवां फंदा कम करना है। ठीक है, तो यहाँ पर ये फंदे मैंने बना लिए हैं। अब ये वो वाला फंदा है जो हम दो का एक कर, कर रहे हैं हर बार, तो इसके साथ हम आगे वाला फंदा भी बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारे ये नौ फंदे फिर कम हो गए। नौ फंदों में हमने यहाँ पर ये शेप दे दी। अब हम इस पूरी रो को बनाएंगे, जो भी हम डिजाइन डाल रहे हैं। जब हम नौ फंदे यहाँ पर नौवीं जो नौ फंदे कम हो जाएंगे यहाँ पर, तो उसके बाद आपने टर्न नहीं होना है, फिर आपने पूरी रो आगे तक बना लेनी है। इस रो को पूरा आप आगे तक बना लीजिए, जो भी आप डिजाइन डाल रहे हो उसके साथ आपने कंटिन्यू करना है। जैसे मेरा देखिए यहाँ पर सीधे आएंगे फंदे, तो मैं यहाँ पर सीधे बनाऊंगी। जो भी आप डिजाइन डाल रहे हो उसके साथ आप इस रो को पूरा कंप्लीट कर लीजिए लास्ट तक। तो अब देखिए रॉन्ग साइड से मैंने पूरी रो यहाँ तक बना करके कंप्लीट कर ली है। और यहाँ पर देखिए जो हमारा दो का एक फंदा किया था वो वाला मैंने रॉन्ग साइड से स्लिप किया है। यहाँ पर इसको अगर स्लिप करेंगे तो इसे लॉन्ग सी चेन बनती है, तो इसलिए मैंने इस फंदे को यहाँ पर स्लिप किया है रॉन्ग साइड से। राइट साइड पर आ जाइए। अब यहाँ पर ध्यान से दिखेगा क्या हम करेंगे। पहले तो इन दो फंदों में देखिए आपको जब तक आपके ये पूरा नहीं हो जाता गले तक, तब तक आपको यहाँ पर दो फंदों में आई कॉर्ड हमारी ये चलती रहेगी। इस बात का आपने ध्यान रखना है। ये हमारी हर बार ऐसे ही चलेगी। देखिए क्या करेंगे, ये पहला फंदा स्लिप किया और इसके साथ दूसरा फंदा भी हमने स्लिप करना है। ये दो फंदे हमारे हर बार स्लिप होंगे राइट साइड में। उसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, एक फंदा उल्टा, जहां तक हमने दो का एक किया है, देखिए यहाँ पर दो का एक किया है तो इसको आपको साफ दिख जाएगा। इस रो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसी की तरह आपको आगे भी बनानी है। तो अब देखिए ये हमने एक उल्टा बनाया, यहां तक ये ए वाले फंदे से इधर तक हमने उल्टा सीधा जैसे भी हमारा फंदा का border है वैसे हमने बनाना है, जब तक कि हमारा दो का एक हमने किया था वो वाला फंदा नहीं आ जाता। ठीक है, इस तरह से हम बनाएंगे, मतलब नौ फंदे हम बनाएंगे। दो फंदों में हमारी आई कॉर्ड आएगी, बाकी दो एक फंदा सीधा एक उल्टा, इस तरह से हमारा border आएगा नौ फंदों तक।
अब देखिए यहाँ तक हमारा हो गया ये। अब उसके बाद ये वो वाला फंदा है जो हमने दो का एक किया था, तो इसको फिर से हमने दो का एक करना है। इस फंदे को ऐसे सीधा करेंगे देखिए, और इसके साथ ही आगे वाला फंदा हम पीछे की तरफ से दो का एक कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक फंदा और डिक्रीज कर लिया। तो इस तरह से देखिए हमने हर राइट साइड की रो में डिक्रीज करते जाना है। कितने फंदे करने हैं, यहाँ पर एक कर लिया, इसके बाद हम चार फंदे और डिक्रीज करेंगे, एक दो तीन चार, मतलब यहाँ तक हमने ये डिक्रीज करना है। पांच फंदे हमने इसके बाद डिक्रीज और करने हैं। तो ये हमने कर लिए यहाँ पर नौ फंदे, उसके बाद हम पांच फंदे यहाँ पर, जो हमारी यहाँ पर इस तरह से शेप आएगी, आर्म होल की इस तरह से कटिंग होगी, वो हमारी यहाँ पर ये आएगी। देखिए इस तरह से, इस तरह से फिर हमारी ये शेप यहाँ पर जब हम आ, ये पांच फंदे कम करेंगे तो इस तरह से फिर ये शेप हमारी आएगी। हर राइट साइड की रो में आपने जब तक देखिए ये, ये फंदे हमारे चार और कम नहीं हो जाते तब तक हम इसी तरह से दो का एक हर बार यहाँ पर करते जाएंगे। फिर इसके बाद हमने डिजाइन जैसे भी डाला, ये पूरी रो हमने लास्ट तक इसी तरह से बना लेनी है। अब हम पूरा बनाएंगे आगे तक रो और उसके साथ डिक्रीज भी करते जाएंगे। तो जैसे भी आपका डिजाइन है उसी तरह से आप ये पूरी रो कंप्लीट कर लीजिए लास्ट तक। अब देखिए यहाँ पर मैंने पूरी रो ये बना करके कंप्लीट कर ली है। उससे पहले मैं आपको एक बात और बता देती हूँ। यहाँ पर मैंने इस फंदे को स्लिप किया है, ये जो दो का एक हमने किया था, इस फंदे को स्लिप किया है, इससे हमारी लॉन्ग चेन आएगी, उससे फिर ये डिजाइन आपका अच्छा दिखेगा, यहाँ से उभरा हुआ, ठीक है। तो इसलिए आप इस फंदे को स्लिप कर लीजिएगा। अब रॉन्ग साइड पर आ जाइए। अब रॉन्ग साइड पर यहाँ पर भी हमने पांच फंदे डिक्रीज करने हैं, ठीक है। तो इस, क्या किस तरह से करेंगे, पहले फंदे को देखिए उतारा और दूसरे को हम उल्टा बनाएंगे, ये आई कॉर्ड है। उसके बाद फिर से जैसे हमने border डाला था वैसे ही हम border को कंटिन्यू करेंगे जब तक कि हमारा वो वाला फंदा नहीं आ जाता जब हमने दो का एक किया था इस साइड। तो देखिए इस तरह से सीधा, और देखिए ये वो वाला फंदा है जो हमने दो का एक किया था, तो इस ये फंदा और इसके साथ आगे वाला फंदा, इन दोनों का हमने दो का एक कर लेना है। ये हमने एक कर लिया, तो यहां पर भी हम एक दो तीन चार ये फंदे इसके साथ एक हो गया, तो ये टोटल पांच फंदे हम यहाँ पर डिक्रीज करेंगे। हर जो रॉन्ग साइड होगी वो हमारी इसी तरह से बनेगी। उसके बाद हम पूरी रो बनाएंगे जैसे हमने डिजाइन डाला था उसी हिसाब से, और जब हम राइट साइड पे आएंगे तो हम यहाँ पर, यहाँ पर फिर हमारा डिक्रीज होगा, फंदा हम यहाँ पर कम करेंगे। तो पांच फंदे हम टोटल यहाँ पर कम करेंगे और पांच फंदे हम यहाँ पर डिक्रीज करेंगे। हर रॉन्ग साइड में इधर करेंगे और हर राइट साइड में इधर करेंगे। इसके साथ हम पूरी रो आगे तक बनाएंगे और राइट साइड में भी हम पूरी रो आगे तक बनाएंगे। तो पांच फंदे देखिए आप इस तरह से यहाँ पर डिक्रीज कर लीजिए।
देखिए। देखिए मेरी डिक्रीजिंग यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। फाइव फाइव फंदे मैंने यहाँ पर भी डिक्रीज कर लिए हैं पूरा हमने बनाते हुए, और यहाँ पर हमारी ये शेप ख़त्म हो जाती है। ये मैं बना रही हूँ पाँच साल के बेबी को, तो उसको मैंने इतने टोटल हमने यहाँ पर नाइन फंदे तो हमने एक साइड से ही डिक्रीज किए, फिर दूसरी साइड से किए, फिर जो पांच पांच फंदे हम नेक्स्ट डिक्रीज करेंगे दोनों तरफ से वो हम पूरा बनाते हुए हमने डिक्रीज किए हैं। तो इस तरह से हमने पूरे यहाँ पर टोटल फोर्टीन फंदे डिक्रीज किए हैं और फोर्टीन फंदे बनाने के बाद देखिए हमारी ये शेप इस तरह से आ गई है। यहाँ पर आपको शेप भी दिख रही होगी। अब ये देखिए, अब हम कुछ भी डिक्रीज नहीं करेंगे, अब हम सिंपल बनाएंगे। ये border हमने इसी तरह से ऊपर तक बनाते जाना है जब तक कि हमारी जो shoulder की लंबाई है वो नहीं हो जाती। दो फंदों में हम आई कॉर्ड डाल रहे हैं, वो इसी तरह से हम डालेंगे। बाकी ये जो आगे वाले फंदे हैं देखिए, एक उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा इस तरह से बनाएंगे और इस फंदे को हम स्लिप करते जाएंगे जो हमने दो का एक किया था, इसको हम ऊपर तक स्लिप करते जाएंगे ताकि हमारी जो चेन है वो इसी तरह से ऊपर तक बरकरार रहे। मतलब टोटल ये दस फंदे, अब हम यहाँ पर दस फंदों का border बनाएंगे। ये फंदा हम स्लिप करेंगे, बाकी दो फंदों में हमारी आई कॉर्ड आएगी और बीच के उल्टा सीधा जैसे भी दिख रहा है वैसे ही बनेगा। और लास्ट में भी इस साइड भी हम सेम border वैसा ही बनाएंगे। ये वाला जो फंदा है इसको हम स्लिप करेंगे, बाकी दो फंदों की आई कॉर्ड होगी और बीच के जो उल्टा सीधा जैसे भी border हमारा है वो वैसे ही पड़ेगा। ठीक है, तो ऊपर तक आप इसी तरह से इसको बना करके कंप्लीट कर लीजिए। अगर फिर भी कुछ आपको दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लास्ट में किस तरह से पूरा हमारा बनेगा वो इसकी इमेज आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रही होगी। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।